Hello everyone, this is KD Sharma and you are watching your YouTube channel the RS campus, जहां पे आज हम नाउन की क्लास कंप्लीट करने के बाद हमारा दूसरा कंसेप्ट क्लास में आगे बढ़ रहे हैं जिसका नाम है नाउन एंड नंबर। और इसकी ये अपनी पहली क्लास है जिसमें ये बताएंगे कि नाउन एंड नंबर क्या होता है, इसकी क्या डेफिनेशन है। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि नंबर का मतलब क्या होता है। इसका शाब्दिक अर्थ होता है, इसका शाब्दिक अर्थ होता है वचन। क्या होता है? वचन। इसके बारे में जानेंगे अभी। यह नाउन के सिंगुलर या प्लूरल होने का बोध कराता है। कौन कराता है? ये वचन जो होता है ये बताता है कि नाउन सिंगुलर है, एक वचन है, या प्लूरल नंबर है, बहुवचन है। ठीक है। डेफिनेशन ऑफ नंबर इंग्लिश में देख लो। If a noun tells about one, यदि कोई नाउन एक के बारे में बताए तो वो सिंगुलर है, और मोर देन वन, एक से अधिक के बारे में बात करे, यदि कोई नाउन एक या एक से अधिक के बारे में बात करता है तो उसे अपन क्या कहते हैं? नंबर कहते हैं, वचन कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल देखो, ए बॉय, इसका मतलब हो गया कोई एक लड़का, बॉयज मतलब बहुत सारे लड़के, मोर देन वन। अच्छा ठीक है। नंबर कितने प्रकार का होता है, वचन कितने प्रकार के होते हैं? तो इंग्लिश में there are two kinds of number, दो प्रकार के होते हैं, सिंगुलर नंबर और प्लूरल नंबर। इनकी डेफिनेशन देखते हैं। सिंगुलर नंबर, इसको हिंदी में एक वचन बोला जाता है। If a noun tells about one, यदि कोई नाउन, कोई संज्ञा हमें एक के बारे में बताए तो वह क्या कहलाती है? सिंगुलर नंबर कहते हैं उसे। जैसे ए स्टूडेंट, एक स्टूडेंट, ए पेन, एक पेन, ए गर्ल, एक गर्ल, ए मैन, एक मैन, एक आदमी। ठीक है। यहाँ देखो प्लूरल नंबर, प्लूरल नंबर का हिंदी में मतलब होता है बहुवचन। क्या होता है? बहुवचन। If a noun tells about more than one, एक से अधिक के बारे में बताए कोई नाउन तो उसे अपन क्या कहते हैं? प्लूरल नंबर कहते हैं। ठीक है, बहुवचन कहते हैं। जैसे स्टूडेंट्स मतलब बहुत सारे स्टूडेंट्स, पेन्स बहुत सारे पेन्स, गर्ल्स बहुत सारी लड़कियां, वुमेन, यहाँ देना ध्यान देना एस नहीं लगाया है। इस प्रकार के रूल आगे के वीडियो में रोज सीखेंगे कुछ ना कुछ। तो वुमेन औरतें, प्लेज नाटक बहुत सारे। ठीक है। मैन, यहाँ भी देखो ई लगा हुआ है, ये मैं, चलो इसके बारे में बाद में बात करेंगे। मैन बहुत सारे आदमी। अब इसको हम थोड़ा सा सिंपल वे में समझने का प्रयास करते हैं। ठीक है। तो अब सिंपल वे में क्या है, हमने क्या पढ़ा? नंबर। क्या पढ़ा? नंबर। इसको क्या बोलते हैं? वचन बोला जाता है। ये कितने प्रकार का होता है? दो। एक तो होता है ये सिंगुलर और एक होता है प्लूरल।
दो प्रकार का हो गया, सिंगुलर एक की बात हो, ठीक है, प्लूरल एक से अधिक की बात हो। इतना ही याद रखना है, एक की बात हो तो वो क्या है, सिंगुलर, एक से अधिक की बात हो तो वो क्या है, प्लूरल। आ गई बात समझ में। तो आज की इस वीडियो में हमने क्या सीखा कि नंबर क्या होते हैं, उन्हें कैसे पहचाना जाता है। अब इसके बाद में हम ये सीखेंगे, आगे आने वाले वीडियोस की बात बता रहा हूँ, जिनमें सिंगुलर से प्लूरल कैसे बनाते हैं नाउन को, और कुछ नाउन ऐसे भी होते हैं जो दिखने में प्लूरल है लेकिन सिंगुलर की तरह यूज होते हैं, कुछ दिखने में सिंगुलर है लेकिन प्लूरल की तरह यूज किया जाता है उनका इंग्लिश में। तो इन प्रकार की बातों के लिए अगर आप भी इनको जानना चाहते हैं एक एक स्टेप बाय स्टेप, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ कुछ नया लेकर, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।